हेलो दोस्तों उत्राखंड की पार्ट शाला में आपका श्वागत है यह है उत्राखंड भोल टेस्ट संख्या बारा उत्राखंड के नदी तंत्र भाग दो यहाँ पर हम देखेंगे राज्य के नदी तंत्रों से संबंदित प्रस्णों को तो चलिए सुनू करते हैं उत्राखंड भोल टेस्ट संख्या बारा राज्य के नदी तंत्र भाग दो हमारा पहला प्रस्ण है नीब कलोरी बावा आश्रम अर्थात कैचिधाम किस नदी के तर्ट पर इस्तित है नेनिताल जिले का प्रसिद आश्रम नीब कलोरी बावा आश्रम इन चार नदियों में से किस नदी के तर्ट पर है ये हमारा प्रस्ण है कोसी, खेरना, जटागंगा या सिप्रा इसका जो सही आंसर है वो है विकल्प नंबर चार सिप्रा प्रसिद कैची धाम आश्रम सिप्रा नदी के तर्ट पर है जो बावा नीब कलोरी का आश्रम है हनुमान का उतार माने जाते हैं बावा नीब कलोरी प्रसिद रहस्यमई संत थे इस छेत्र के तो सिपरा नदी के तरपर इनका प्रसिद्ध आश्रम है नीप कलोरी बाबा आश्रम या कैंची धाम अगला हमारा प्रस्ण है रामनी गाड, जेठा गाड एवं चुफल्या गाड किस नदी के अफ़ा तंतर का हिस्सा है ये तीन जो सहायक नदियां है रामनी गाड, जेठा गाड, चुफल्या गाड इन चार नदियों में से किस एक के अफ़ा छेतर में आती है तो नंदाकनी, यमुना और नयार और पूर्वी रामंगा में से ये नदियां सहायक नदियां है नंदाकनी नदी की बात करें नंदाकनी नदी की तो ये स्वयम में नंदाकनी नदी सहायक है अलक नंदा नदी की यह नंद प्रियाग में अलक नंदा नदी में आकर मिल जाती है या संगम बनाती है इसी की ये सभी सहायक नदियां है जो इसी में आकर मिल जाती है नंदा घूंटी से आने वाली जो ये नदी है नंदाकनी इसकी अन्या अगर हम सहायक नदियों की बात करें तो यहाँ पर अन्या नदिया है भद्रा भद्रा भी इसकी एक सहायक नदी है साथ में एक इसी प्रकार की पुनीड गाड या ऐसे एक गाड है या पुनीठा गाड ऐसी एक गाड इसकी अन्य एक सहायक नदी है यहाप अन्य जो नदियां हैं वो हैं यमुना, नयार और पूर्वी, रामगा तो इनके बारे में हम बात कर चुके हैं पहले वीडियो में और फिर बात करेंगे अगरा प्रस्न है निम्न खित मैंसे कौन सी नदी पिंडर की सहायक नदी नहीं है यह चार नदियां है, इनमेंसे एक नदी ऐसी है जो पिंडर की सहायक नदी नहीं है इसके बारे में हमने बात करनी है अगर हम देखें तो यहाँ पर कुफनी नदी पिंडर की सहायक नदी है यह प्रस्न एक्जाम में आ चुका है मिलम नदी की बात करें तो यह भी पिंडर की सहायक नदी है यह मिलम की पस्मी स्रेण से आती है और पिंडर में आकर मिल जाती है अगली नदी है अटागाड ये भी सिमली के पास पिंडर नदी में मिल जाती है कंटप्याग के पास सिमली है और वहाँ इसके पास ही ये अटागाड दूसा तोड़ी से निकल कर इसकी सहायक नदी बन जाती है जो नदी है option number D में तिनकर खोला ये तिनकर खोला नदी पिंडर की सायक नदी नहीं है यहाँ काली की सायक नदी है जो नेपाल की ओर से आती है ये काली नदी की सायक नदी है और उपरी काली घाटी में पिथोरागड में काली में मिल जाती है और ये नेपाल छेतर से आती है अगला प्रस्ण है निम्ल लिखित मैंसे कौन सा नगर गोला नदी के तर्ट परिस्थित नहीं है यहां चार नगर है इन मैंसे तीन नगर गोला नदी के तर्ट परिस्थित नगर है और एक गोला के तर्ट पर नहीं है अगर बात करें हम काट गुदाम की तो काट गुदाम ग गोला के तटपर नहीं है। इसकी एक सायक नदी है बालिया ये बालिया जो सायक नदी है गोला की ये निताल जील के जल को गोला में लाती है। अगर अन्य निद्यों की बात करें तो दूद गंगा नाम की एक नदी जो भिलंगना की सायक नदी है टीरी में और मनसूर ताल से निकलती है। जबकि गरुड गंगा नाम की नदी है जो अलक नंदा की सायक नदी है और चमोली में मिल जाती है चमोली से पूर ही। सुयाल की बात करें तो सुयाल एक प्रमुखन नदी है कुमाव की जो कोसी की सायक नदी है और सुयाल और कोसी के बीच बसा है अलमोडा सहर कासाय परवत पर। अगला प्रस्ण है निम लिकित मैं से कौन सी नदी कारवेट राष्ट्य उध्यान के मद्य से गुजरती है इन चार नदियों मैं से वो नदी कौन सी है जो कारवेट राष्ट्य उध्यान के मद्य से गुजरती है नंदोर, पूर्वी धोली गंगा, पस्मी राम गंगा या यह राम गंगा जो इनिशल पार्कित का नाम पड़ा था इसका करण यही था कि इसके मज़े से एक नदी घुजरती है राम गंगा नदी और यहीं पर पाथडी दून भी इस्तित है तो इस नदी के चारो और बसा है कॉल्बेट रास्टे उध्यान या इसे यहाँ पर इस्ता पूर्वि नयार इवं पस्मी नयार का संगम की सस्तान पर है प्रसिद नदियां है दोनों की दोनों और दूसा तोरी से निकलने वाली यह दोनों नदियां पूर्वि नयार और पस्मी नयार कहां पर संगम बनाती है तो इसका सही आंसर है रिकल्प संख्याड़ी सत्पुल सत्पुरी में इन दोनों निजियों का संगम है और सत्पुरी संगम को ही वेन तेयक तीर्थ कहा जाता है इस संगम को नाम दिया गिया है वेन तेयक तीर्थ वेन तेयक तीर्थ नयार के संगम को ही कहा जाता है अगर हम बात करें पैठानी की तो पेठानी में पूर्वी नयार की दो साखाएं आपस में मिल जाती हैं पसिमी नयार दो साखाओं से मिलकर आती है और दो जो साखाएं पसिमी नयार की हैं वो मिलती है पेठानी में पेठानी में राहु का एक मात्र मंदिर भी है यह आपने सुना होगा तो ये है पूर्वी नैयार से संबंदित प्रमुख fact पाक रहे बिनसर की तो बिनसर नाम का एक मंदिर या विनेरेस्वन स्वामी अलमुडा में भी है और बिनसर मंदिर आपका एक मिलता है आपको पौडी में ठीक और पावो एक प्रमुक अस्तान या प्रमुक बाजार है पावो तो ये थे प्रमुक फैक्ट नयार से सम्मंदित आगे हम देखेंगे निम निखित मैंसे कौन सी नदी नामिक एमम पॉंटिंग ग्लेशर से जल प्राप्त करती है इन नदियों मेंसे कौन सी वो नदी है जो नामिक और पॉंटिंग ग्लेशर से जल प्राप्त करती है सर्यू, गोरी गंगा, पूर्वी राम गंगा और मतकानी इन नदियों की बात करें तो यहां पर प्रमुक नदी जल प्राप्त करती है नामिक और पॉंटिंग से वो है इन सभी नदियों में से पूर्वी राम गंगा की बात करें तो यह सर्यू नदी की सहायक नदी है और अपना संपूर जल रामेश्वर में सर्यू को सौंप देती है पूर्वी रामगा नदी नाम एक पॉंटिंग या एक अन्य गलेशरी नाम यहाँ पर है मानिक यहाँ से जल प्राप्त करती है और इसकी कुछ सहायक नदियां भी है इसकी सहायक नदियों की बात करें तो यहाँ पर काला पानी गार्ड, बिरल गार्ड, भुझ पत्री गार्ड, गर गतिया यह सभी सहायक नदियां है पूर्वी राम गंगा की गौरी गंगा की बात करें यहाँ प हनुमन गार्ड इवभन किसकी सहायक नधिया है प्रमुख नधिया है दो हनुमां गार्ड इवभन रिखनार एक हनुमान चत्ती क्रिकर और दूसरी यहीं आगे जाकर एक अस्त्तान पर उस अपने संबंधित नधिये में मिल जाती है लाखा मंडल नामक अस्तल। तो यह नदी कौन हो सकती है ये है विकल्प भी यमुना ये यमुना की सहाइक नदियां है बहुत सारी यमुना की सहाइक नदियां है जैसे रिसी गंगा मुगरा गार्ड कृष्णा गार्ड कमल गार्ड आपने नाम सुनाओगा बरनी गार्ड भधरी गार्ड अल गार्ड अमलावा ह बात करते हैं तो ये सभी नदियां यमुना की सहायक नदियां है ठीक तमसा की बात करें तो तमसा कालसी में यमुना में मिलती है टॉस तमसा का एक नाम है मंदागनी की बात करें तो ये अलक नदा की सहायक नदी है रुद्रप्याग नगर में सहर में अलक दंदा किसाथ संगम बनाती है काली की बात करें तो राज्य की सबसे लंबी नदी है अगला प्रस्ण है लंका नाम कस्तल किस नदी के तर्ट पर इस्तित है बात करें लंका नाम कस्तल की तो यह अस्तल भेरोगाटी के पास इस्तित है और भागी रथी नदी के तर्ट परिस्तित है लंका एक प्रूमक अस्तल है जो एतियासिक महत्व काभी है और यहीं पर हिमत अन्दुवा सरक्षन केंद्र भी कंगोतरी रास्ट्य उद्यान केंद्रकत बन रहा है अगरा प्रस्ण है किस नदी को नाद गंगा एवं कुछ जिर्णा कहा गिया है कौनसी वो नदी है जिसके लिए इतने नामों का प्रियोग किया गिया है तो वो नदी है हमारी नयार नयार जो पस्मी नयार एवं पूरी नयार से मिलकर सत्वली में बनती है उसी को नारद गंगा, नाद गंगा, कुछ जिर्णा भी कहा गिया है इसे इंद्रावती भी कहा गिया है पुराणों में इसे इंद्रावती भी पुराणों में कहा गिया है अगरा प्रस्ण है निम्न लिखित में से किस नदी की घाटी में गुविंद रास्ट्य उध्यान इस्तित है राजे का प्रसिद रास्ट्य उध्यान है गुविंद रास्ट्य उध्यान इसे गुविंद रास्ट्य उध्यान एमबने जीव अभ्यरने भी कहा जाता है संक्त रूप से और यहां इस्तित है राजे की प्रसिद टॉंस नदी की सहायक नदी सुपिन की घाटी में सुपिन जो स्वरगारोहनी गलेशियर से निकलती है यहाँ नदी स्वर्गा रोहनी गलेशेर से निकलती है और उत्राखंड के सबसे पस्यमी भाग में इस्तित है और यहाँ से आथी है शुपिन नदी और हर की दून चेतर में बैते हुए यह आगे बढ़ती है और नेटवाल नामकस्तान पर सुपिन में मिल जाती है और तब जाकर निर्मान होता है टौस का तो टौस का निर्मान से पूर्व नेटवार के अंदर सुपिन की घाटी में इस्तित है गुविन्द रास्टे उत्यान पबर भी एक सायक नदी है टौस की जो त्यूनी नवा कस्तान पर अगला प्रस्न है गर्जिया देवी किस नदी के तटपर इस्तित है प्रसिद्ध धाम है माता का मंदिर है गर्जिया देवी ये किस नदी के तटपर इस्तित है ये हमारा प्रस्न है इन चार अप्शन में देखें तो गर्जिया देवी इस्तित है हमारे कोसी नदी के तटपर यह अस्तल है कोशी नदी के तटपर कोशी नदी के तटपर जो अन्य अस्तलों की हम बात करें तो यहाँ पर इस्तित है अलमुडा का प्रसिद्ध छेत्र सोमिस्वर यहीं पर हमारा है नेंताल में खेरना जापर खेरना गजिरा इसने आकर मिलता है इसके बाद राम नगर सबसे प्रसिद्ध छेत्र जो कोशी के तरड़ पर है और गर्जिया देवी ये सब कोशी के तरड़ प्रमुक सहर है अगरा प्रस्न देखें तो सक्ति नहर किस नदी पर निर्मित है या किस नदी पर एक परसिद्ध नहर निकाली गई है सक्ति नहर तो यमुना नदी पर सक्ति नहर निकाली गई है अस्तल है डाग पत्थर बेराज विकास नगर के पास है डाग पत्थर और यहीं से ये सर्ती नहर यमना पर निकाली गई है ठीक, अगरा फ्रसन है कौन सी नदी पंचा चुडी परवस से निकलती है इस बारे में हमने बात की है पंचा चुडी परवस से निकलने वारी जो प्रमुक नदी है वो इन चार नदियों में से है मतकानी मतकानी नदी पंचा चुली सिकर से निकलती है और यहाँ गोरी गंगा की सहायक नदी है गोरी गंगा में अपना जल गिरा देती है मुंस्यारी जो छेत्र है वो इसी के आसपास इस्तित है जोहार घाटी इसी के आसपास इस्तित है बात करें हम जिंभा गदेरा की तो जिंभा गदेरा आपको प्रमुक सहायक नदी मिलेगी आपको गोरी गंगा की ठीक और पनार की बात करें तो पनार सर्यू की प्रमुक सहायक नदी है अगरा प्रस्न है लंगुरगाड एवं सिलगाड का संगम की सस्तल पर है ये दो नदिय 오ropport . अगरा प्रस्ण है प्रसिद्द्र व्यास आउटि एवं व्यास आस्रम की इस रडिके तट पर काली नदी की घाटी है या घाटी जो पितोरागड में इस्तित है और अगर हम बात करें कुटी यांग्टी की तो कुटी यांग्टी काली की प्रमुक सहायक नदी है कुटी यांग्टी जो गुंजी के पास काली में मिल जाती है लिसर की बात करें तो ये लिसर गोरी गोमती के तर पर नीम लिखित मैं से कौन सी नदी के झालती है, ये चार रागला नदी के से निकलती है ये चार नदिया है, दापका, लोहाथ़ी, कोसी और केदार गंगा, इन मेंसे कौन सी वो नदी है जो glacier से निकलती है बाकी मध्य हिमालय या सिवालिक चित्रों से ही निकलती है तो इन नदीयों के करें हम बात करें तो इन मेंसे वो नदी है विकलप डी केदार गंगा केदार गंगा प्रमुक सहायक नदियों में से एक है जो गंगोत्री के पास मिल जाती है भागी रथी में और यहां केदार ताल से निकल कर आती है केदार ताल जो गलेशियर का छेतर है यह केदार ताल हिमनत से निकल कर आती है जो ग्लेशियर का छेतर है जब कि बात करें दापका की तो यहां नैनिताल के निचले छेतर से निकल कर उधमसी नगर में बैती है लोहावती भी इसी छेतर में बैती है चमपावत में कोसी की बात करें तो यहां कोसी भी धार पानी धार कौसानी से निकलती है और बाद में बहती है नेनिताल के आसपास तो यह नदिया मज्य हिमाले या सिवालिक से निकलती है जब केदार गंगा हिमानी से निकलती है अगला प्रस्ण है वरुणा एवं भागी रती का संगम किस अस्तान पर है प्रमुक नदिया है भागी रती और उसकी प्रमुक सायक नदी वरुणा वरुणा वत परवस से निकलने वादी ये वरुणा नदी उतरकासी सहर में ही भागी रती से संगम बनाती है यहीं पर एक अ प्रसिद्ध गेवार घाटी, समतल घाटी है, किस नदी की घाटी को गेवार घाटी कहा जाता है, इन चार आप्संस में से, तो इसका सही आंसर जो है, वो है, पस्मी राम गंगा, पस्मी राम गंगा की घाटी को गेवार घाटी कहा जाता है, यह पस्मी राम गंगा नदी की गिवार घाटी कहा जाता है, ठीक, अन्य यापर मासी, भिक्या, सिर्ण, सब इसी के तरफ पर इस्तित है, अगला प्रस्ण है, पुरोला, किस नदी के तरफ पर इस्तित है, भद्रिगाड, किष्णागाड, कमलगाड ये अम्रिकनाड, इसमें से कौन सी वह नदी है, जिसके तरफ पर प्रोला इस्तित है, तो उतरकासी का प्रसिद्ध छेत्र प्रोला इस्तित है, कमलगाड नदी के तरफ पर, कमलगाड की बात करें, तो लाल धान के लिए बहुत प्रसिद्ध ये घाटी है, कमलगाड नदी की घाटी, और इस नदी की बात करें, तो इस नदी के त पर रामा सेराई और कमला सेराई नाम की प्रमुक धान गाटियां हैं, यहीं इस्तित हैं, यह बहुत प्रसिद्ध हैं धान के लिए, आगे बात करें आपर भदरी गाट की, कृष्णा गाट की, रिखनार गाट की, तो यह सभी भी यह मुनार की प्रमुक सहाय का नदियां हैं अगला प्रस्ण है मलारी एवं तपोवन किस नदी के तड़ पर इस्तित है चमूरी में इसे दोनों सहयर ये दोनों छेतर है मलारी एवं तपोवन इनकी बात करें तो ये अलगनदा अफ़ा तंतर में आते हैं और किस नदी के ये तड़ पर हैं यहाँ भी प्रमुक सहायक नदी है पस्यमी धौली गंगा की ठीक और अन्या की नदी की बात करें गिर्थिकार तो यहाँ भी धौली गंगा की सहायक ही है अगला प्रस्ण है किस नदी को प्राचियन गरंथों में आशिता कहा गया है एक नदी है जिसे प्राचियन गरंथों में आशिता कहा गया है वो नदी है यहाँ पर विकल्प भी यमना आशित मुनी के आश्रम के पास से निकलने करान इसे आशिता कहा गया है इसे अन्य नामों में यमी भी कहा जाता है इसे कालंदी भी कहा गिया है इसे यमी कहा गिया है यम की बहन कालंदी कहा गिया है सूर्य पुत्री इसे कहा जाता है सूर्य पुत्री भी इसे ही कहा जाता है तो कई सारे नाम यमना के यहां पर है अगला प्रस्न है पनार किस नदी की सहायक नदी है एक नदी है पनार पनार की बात करें तो पनार के बारे में कहा जाता है कि पनार पर ही सोना निकाला करते थे कभी चंद राजा तो पनार नदी किस नदी की सहायक नदी है इन सभी नदियों में से तो पनार की हम बात करें तो पनार सहायक नदी है सर्यू नदी की यह सर्यू में मिल जाती है एक अस्तल पर जिसका नाम है काकड़ी घाट दो काकड़ी घाट है एक वो है जिस पर स्वामी वेकानंद को ज्ञान की प्राप्ति मानी जाती है ये दूसरा कागडी घाट है जो सर्यू और पनार के तर्ट परिस्तित है तो ये थे हमारे आज की कुछ प्रस्न धन्यवाद